नमस्कार दोस्तों, HAPPY STUDY ZONE में आपका स्वागत है। और आज हम देखने वाले हैं प्राचीन काल में झारखंड, और बहुत ही ज़बरदस्त और शानदार सेशन रहने वाला है। तो चलिए आज का सेशन स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर फर्स्ट के साथ में। पहला क्वेश्चन आपके सामने है कि निम्न कथनों पर विचार करें। पहला ऑप्शन है, मौर्य काल में मगध से दक्षिण की ओर जाने वाला व्यापारिक मार्ग झारखंड से होकर गुजरता था। ये पहला पॉइंट तो बिल्कुल सही है। उसके बाद मौर्य काल में झारखंड का अपना राजनीतिक, आर्थिक और सामाजिक महत्व था, ये भी ऑप्शन बिल्कुल सही है। उसके बाद कौटिल्य के अनुसार तत्कालीन कुकुट देश यानी कि झारखंड में गणतंत्रात्मक शासन व्यवस्था प्रचलित थी। उपरोक्त में से कौन सा कथन सत्य है ये आपको बताना था। तो तीनों के तीनों सत्य हैं। इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी का बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगर हम यहाँ पर की पॉइंट की बात करते हैं तो की पॉइंट में आपको क्या याद रखना है, आप यहाँ से दो तीन पॉइंट याद रख सकते हैं। पहला पॉइंट तो याद रख सकते हैं कि इनका जो शासन व्यवस्था थी वो गणतंत्रात्मक थी, राइट। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, गणतंत्रात्मक इनकी शासन व्यवस्था थी। दूसरा आपको याद रखना है कि कौटिल्य ने झारखंड को क्या कहा था? कुकुट देश कहा था। ये आपको याद रखना है, कुकुट देश कहा था, कुकुट देश। लेकिन लेकिन अगर आपसे कुकुट प्रदेश पूछ लेता, कुकुट लाड अगर पूछ लेता, सॉरी, अगर कुकुट लाड पूछ लेता तब क्या इसका आंसर होता? आप फटाफट से सभी को इसका आंसर करने की कोशिश करेगा। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं और अगला क्वेश्चन आपके सामने ये रहा। ये भी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है और इसका आंसर कर सकते हैं क्योंकि हमने ऊपर में एक बार डिस्कस भी किया था, राइट। तो कौटिल्य के अर्थशास्त्र में झारखंड के लिए प्रयुक्त शब्द कौन सा है, ये आप आंसर कर सकते हैं। तो कुकुट देश और कुकुट दोनों ही प्रयुक्त किया गया था, तो आप आंसर कर सकते हैं ऑप्शन नंबर सी। और सी जितने भी आंसर कर रहे हैं इस प्रश्न का बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा और option number C is correct one. और कुकुट लाड के बारे में बात करते हैं तो हमने बताया था हेन सांग, अगर आपको याद आ रहा हो, हेन सांग नहीं बल्कि फाहियान ने, राइट। हेन सांग कुछ लोग आंसर कर रहे हैं, लेकिन हेन सांग ने क्या कहा था बताया आपको? हेन सांग ने कहा था कर्ण सुवर्ण, ठीक है, कर्ण कर्ण सुवर्ण कहा था। लेकिन हमने पूछा था कुकुट लाड, और कुकुट लाड किसने कहा था? ये कहा था फाहियान ने, ये फाहियान ने कहा था। क्लियर, ये आपको याद रखना है, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं और अगला क्वेश्चन आपके सामने है कि कौटिल्य के अनुसार झारखंड में किस प्रकार की शासन प्रणाली की स्थापना की गई थी या स्थापित थी? इस क्वेश्चन का आंसर कर सकते हैं, इंपॉर्टेंट और हमने बताया भी है।
तो बिल्कुल जाहिर सी बात है ऑप्शन नंबर बीस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा। जितने भी आप लोग बी आंसर कर रहे हैं बी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्लियर। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं और ये भी एक अच्छा और इजी क्वेश्चन है लेकिन इंपॉर्टेंट है। चंद्रगुप्त मौर्य के शासन काल में सेना के प्रयोग हेतु इनमें से कौन सी चीज़ झारखंड से मंगाई जाती थी? इंपॉर्टेंट है। चलिए क्वेश्चन नंबर फोर का सही आंसर कर सकते हैं। कौन सी चीज़ मंगाई जाती थी? तो ये हाथी मंगाई जाती थी, एलिफेंट, राइट। तो अगर आप ऑप्शन नंबर सी चूज कर रहे हैं तो बिल्कुल सही है, option number C is correct one. अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं और अगला क्वेश्चन आपके सामने है, कौटिल्य ने झारखंड के इंद्रवाहक नदियों से किस चीज के प्राप्त होने का उल्लेख किया है? मैं तो कह रहा हूँ कि ये सुपर इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये सुपर इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इस प्रश्न का उत्तर कर दीजिएगा। देखिए इंद्रवाहक नदी की बात करते हैं तो ऐसा बोला जाता है कि ईब या शंख नदी का इलाका था, ये शंख नदी का इलाका था, ईब या शंख नदी का इलाका था। और शंख नदी आप जानते हैं कि चैनपुर गुमला से निकलती है, झारखंड में अगर हम बात कर रहे हैं, राइट, कहाँ से? चैनपुर गुमला से, ये आपको याद रखना है, चैनपुर गुमला से। क्लियर। तो ये हीरा इसका सही आंसर हो जाएगा, हीरा यानी कि diamond, diamond should be correct answer. तो जितने भी डायमंड आंसर कर रहे हैं diamond should be correct answer. So option number D इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा, राइट। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं और अगला क्वेश्चन है कि झारखंड प्रदेश में अशोक द्वारा बौद्ध धर्म के प्रचार हेतु इनमें से किस अधिकारी को भेजा गया था? ये भी एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और इसका सही आंसर करने की कोशिश करेगा। देखिए अशोक की बात कर रहे हैं तो अशोक के तेरहवें शिलालेख में, तेरहवें शिलालेख में झारखंड को किस नाम से जाना गया है, इस प्रश्न का उत्तर कर दीजिएगा। वैसे इस प्रश्न का उत्तर आ चुका है, किस अधिकारी को भेजा गया था, तो रक्षित को भेजा गया था, यानी कि ऑप्शन नंबर जितने भी आप बी आंसर कर रहे हैं बी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। So option number B should be correct answer, right. तेरहवें शिलालेख में, अशोक के तेरहवें शिलालेख में झारखंड को अटावी के नाम से जाना गया है, ये आपको याद रखना है, इंपॉर्टेंट है। क्लियर। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं और अगला क्वेश्चन आपके सामने ये रहा, फटाफट से इसका आंसर कर सकते हैं कि किस मौर्य सम्राट के कलिंग अभिलेख में झारखंड के संबंध में वर्णित है कि इस क्षेत्र के जनजातियों को मेरे धम्म का आचरण करना चाहिए। क्वेश्चन नंबर सेवन का आपको आंसर करना है और इसका आंसर आप कर सकते हैं। अच्छा, समुद्रगुप्त को क्या बोला जाता है? भारत का नेपोलियन बोला जाता है, लेकिन किसने बोला था बताइए? भारत का नेपोलियन बोला जाता है, ठीक है। चलिए इस प्रश्न का उत्तर करेगा और इसका सही आंसर सभी की तरफ से आता हुआ अशोक, अशोक, अशोक। और अशोक जितने भी आंसर कर रहे हैं ऑप्शन नंबर सी, तो ऑप्शन नंबर सी इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। So option number C should be correct answer. अगले क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं आपको बताना है क्वेश्चन नंबर एट का सही आंसर कि अशोक द्वारा जनजातियों के बीच बौद्ध के प्रचार के लिए, बौद्ध धर्म के प्रचार के लिए कह सकते हैं, जिसे भेजा जाता था, उसे क्या कहते हैं। क्वेश्चन नंबर एट का सही आंसर करने की कोशिश करेगा और इसका आंसर हिंट के तौर पर आप समझ सकते हैं, अशोक की बात हो रहा है, अशोक के अभिलेख से आप इसे कोरिलेट कर सकते हैं, आठवीं बोला जाता था, तो ये आप आंसर कर सकते हैं ऑप्शन नंबर बी। और लगभग सभी ने इसका सही आंसर भी किया है, तो ऑप्शन नंबर बी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। और जो अभी आपने देखा था कि जो कलिंग शिलालेख, कौन सा कलिंग का दूसरा शिलालेख में आ, क्या बोला गया था बताइए, बोला गया था और उन्होंने बोला भी था अशोक के जो शिलालेख नंबर दो है उसमें उन्होंने बोला था कि जनजातियों को मेरे धम्म का आचरण करना चाहिए ताकि वो लोक और परलोक प्राप्त कर सके। तो ये भी एक इम्पॉर्टेंट है, दूसरे शिलालेख से आप याद रख सकते हैं। और थर्टींथ नंबर जो अभिलेख है अशोक का, उससे याद रख सकते हैं कि झारखंड को अटावी के नाम से जाना गया है, राइट। दोनों ही चीज़ इंपॉर्टेंट है, क्लियर, क्योंकि जनजाति से संबंधित है दूसरा अभिलेख, तो इसलिए मैंने आपको बता दिया है। उसके बाद आपको बताना है कि झारखंड के किस स्थान से रोमन साम्राज्य के सिक्के प्राप्त हुए हैं। क्वेश्चन नंबर नाइन का सही आंसर करना है, रोमन साम्राज्य के सिक्के। अब देखिए सिक्के से रिलेटेड आपको याद रखना है, कम से कम तीन चीज़ याद रखना है, राइट। किस काल से संबंधित है, पहला चीज़ तो आप ये याद रखिएगा, ये मौर्योत्तर काल से संबंधित है, ठीक है, मौर्योत्तर, मौर्योत्तर काल से संबंधित है। और तीन सिक्के कौन कौन से याद रखने हैं, तो पहले सिक्के आप याद रखिएगा सिंहभूम से, राइट, सिंहभूम, सिंहभूम से कौन से सिक्के मिले हैं। दूसरे नंबर पे आपको याद रखना है रांची से कौन से सिक्के मिले हैं। And third one is Chaibasa, Chaibasa से आपको याद रखना है कि कौन से सिक्के प्राप्त हुए हैं। तो सबसे पहले अगर सिंहभूम की हम बात कर रहे हैं तो रोमन साम्राज्य के सिक्के मिले हैं, और रांची से बात करते हैं तो कुषाणकालीन सिक्के प्राप्त हुए हैं। चाईबासा से बात करते हैं तो इंडो सीथियन के सिक्के प्राप्त हुए हैं। तो यहाँ पर रोमन साम्राज्य की हम बात कर रहे हैं, तब इसका आंसर क्या हो जाएगा, सिंहभूम जितने भी आंसर कर रहे हैं ऑप्शन नंबर डी इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। So option number D से भी करेक्ट आंसर। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं और अगला क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर दस, निम्न में से झारखंड के किस स्थान से इंडो सीथियन के सिक्के प्राप्त हुए? अभी तुरंत हमने बताया था और आप इसका आंसर कर सकते हैं, इंडो सीथियन के सिक्के चाईबासा से प्राप्त हुए थे, तो ऑप्शन नंबर इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। और सी जितने भी आंसर कर रहे हैं बिल्कुल सही है। अगले क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं और अगला क्वेश्चन आपके सामने ये रहा, और ये भी हमने बता ही दिया है तो आप इसका आंसर कर ही सकते हैं कि झारखंड के निम्न में से किस स्थान से कुषाणकालीन सिक्के प्राप्त हुए हैं। कुषाणकालीन सिक्के की बात करते हैं तो ये रांची से, राइट, रांची से कुषाणकालीन, सिंहभूम से रोमन साम्राज्य के सिक्के और उसके बाद चाईबासा से इंडो सीथियन के सिक्के प्राप्त हुए हैं। इन तमाम क्वेश्चंस को याद रखेंगे, ये फैक्ट को याद रखेंगे, आपसे कहीं भी एग्जाम में पूछा जा सकता है, स्ट्रॉन्ग पॉसिबिलिटी है, पूछे भी गए हैं। अगला क्वेश्चन आपके सामने कि हजारीबाग के किस स्थान से गुप्तकालीन पत्थरों को काट कर बनाए गए मंदिर प्राप्त हुए हैं। ये भी अच्छा प्रश्न है आपके सामने और इसका भी आप आंसर कर सकते हैं। देखिए हमने जब पढ़ा था कुछ अवशेष, महत्वपूर्ण अवशेष जब हम पढ़ रहे थे तो इसको से क्या मिला था, आदि मानव द्वारा निर्मित चित्र मिला था, खुला सूर्य मंदिर मिला था, राइट, ये आपको याद होगा। चलिए चलिए इस प्रश्न का उत्तर कर दीजिएगा ज़रा। देखिए सतगावां की बात करते हैं तो सतगावां है ये कोडरमा में, कहाँ पर है ये? कोडरमा में आपको देखने को मिल जाता है। मधुही पहाड़ आपको कहाँ पर देखने को मिलता है? ये आपको हजारीबाग में देखने को मिल जाता है। और हजारीबाग के मधुही पहाड़ से क्या हुआ था कि पत्थरों को काट कर बनाए गए चार मंदिर का प्रमाण मिलता है, राइट। तो अगर आप ऑप्शन नंबर सी को चूज कर रहे हैं तो सही है, क्योंकि option number C should be correct answer. अगले क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं और अगला क्वेश्चन आपके सामने तीन नंबर क्वेश्चन है कि झारखंड में मुंडा पहन और महत्व भंडारी प्रथा किस काल की देन माना जाता है। ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और मैं तो कह रहा हूँ कि ये सुपर इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो आप इसको इंपॉर्टेंट नोट डाउन कर सकते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टीन का आंसर कर दीजिएगा, गुप्त काल, बिल्कुल सही है। तो ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर हो जाएगा। और जितने भी आप आंसर कर रहे हैं option number B, right, option number B जितने भी आंसर कर रहे हैं गुप्त काल आंसर कर रहे हैं, गुप्त काल इस प्रश्न का बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, राइट। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं और अगला क्वेश्चन आपके सामने क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है कि समुद्रगुप्त के शासन काल में झारखंड का उल्लेख किस नाम से किया गया है। यह भी हमने आपको बताया था और आप इसका आंसर कर सकते हैं क्योंकि हमने कई बार आपको बता रखा है। तो चलिए इस प्रश्न का उत्तर आप कर दीजिएगा, फटाफट से इसका सही आंसर कीजिएगा। देखिए सबसे पहले हमने आठवीं या अटावी के बारे में बात किया था कि अशोक के तेरहवें शिलालेख में झारखंड को अटावी के नाम से जाना गया है। मुरुंड उ तो समुद्रगुप्त के प्रयाग प्रशस्ति में जाना गया है मुरुंड के नाम से। उसके बाद कुकुट देश, अभी कुछ देर पहले हमने बहुत ही अच्छे से बताया था कि कौटिल्य के अर्थशास्त्र में, राइट, कौटिल्य के अर्थशास्त्र में। और कुकुट देश की बात करते हैं तो, तो कुकुट हो या कुकुट देश हो, दोनों क्या हो जाएगा, कुकुट या कुकुट देश जो होगा वो क्या हो जाएगा, तो ये आपको कौटिल्य के अर्थशास्त्र में और मुरुंड तो हमने बताया कि समुद्रगुप्त के प्रयाग प्रशस्ति में आपको देखने को मिल जाता है। और ये वाला जो कीकट प्रदेश है ये आपको भागवत पुराण में देखने को मिल जाता है, भागवत पुराण में। लेकिन अगर ये वाला कीकट रहता, ये वाला कीकट प्रदेश होता, तब हम आंसर क्या करते, अथर्ववेद, ठीक है, अथर्ववेद में कहा गया है, ये आपको याद रखना है। सॉरी अथर्ववेद नहीं बल्कि आप इसको ऋग्वेद कह लीजिए, अथर्ववेद नहीं बल्कि ऋग्वेद आप कह सकते हैं, माफ कीजिएगा, ऋग्वेद, राइट, ऋग्वेद। अथर्ववेद में क्या कहा गया है अगर मैं पूछ लूँ आपसे दोबारा से, तो व्रात्य बोला गया है, व्रात्य प्रदेश, व्रात्य प्रदेश।
है, ओके। तो इस प्रश्न का उत्तर जितने भी आप आंसर कर रहे हैं बी ऑप्शन 14 का बी ऑप्शन बी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, यानी कि मुरुंड देश कहा गया समुद्रगुप्त के प्रयाग प्रशस्ति में। तो ऑप्शन नंबर बी इस प्रश्न का उत्तर होगा। जितने भी बी आप आंसर कर रहे हैं बी इज करेक्ट वन. चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं और अगला क्वेश्चन आपके सामने ये रहा। फटाफट से आंसर करने की कोशिश करेगा जरा। ये लीजिए, निम्न में से किस गुप्त शासक ने पुंडवर्धन को अपने साम्राज्य में मिला लिया जिसमें झारखंड का विस्तृत क्षेत्र शामिल था? क्वेश्चन नंबर 15 का सही आंसर करना है। तो इसका सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर होगा समुद्रगुप्त अगेन, राइट। तो ऑप्शन नंबर डी जितने भी आप आंसर कर रहे हैं ऑप्शन नंबर डी इस प्रश्न का बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं और अगला क्वेश्चन आपके सामने ये रहा। 16 नंबर क्वेश्चन है, इसका आंसर कीजिएगा जरा सभी को फटाफट से। तो 16 नंबर क्वेश्चन है कि चंद्रगुप्त द्वितीय के शासन काल में भारत आए चीनी यात्री फाहियान ने झारखंड के लिए किस शब्द का प्रयोग किया है? क्वेश्चन नंबर 16 का आंसर फटाफट से कर दीजिएगा, इसका सही आंसर क्या होगा? कुकुट लाड, बिल्कुल। फाहियान की बात करते हैं तो कुकुट लाड, और वहीं पर हेनसांग की अगर हम बात करते हैं तो कर्ण सुवर्ण उन्होंने कहा था। मुरुंड अभी हमने देखा था कि समुद्रगुप्त के प्रयाग प्रशस्ति में, राइट। कुकुट देश ये कौटिल्य के अर्थशास्त्र में, लेकिन कीकट प्रदेश अभी हमने क्या कहाँ बताया था बताइए? कीकट प्रदेश बताइए फटाफट से, सभी को आंसर कर सकते हैं। हमने बताया था भागवत पुराण में, ठीक है, भागवत पुराण में ये आपको याद रखना है, हमने आपको बताया था। लेकिन एक और जो कीकट हमने बताया था वो कौन था? ऋग्वेद में। दोनों ही आप याद रख सकते हैं। तो चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं और आपके सामने क्वेश्चन नंबर 17, झारखंड के निम्न में से किस स्थान पर गुप्तकालीन पुरातात्विक अवशेष प्राप्त नहीं हुए हैं? ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और इसका आंसर आप कर सकते हैं और सभी को इसका आंसर करने की कोशिश करेगा। सही आंसर क्या होगा बताइएगा। यहाँ पर हम गुप्तकालीन बात कर रहे हैं, गुप्तकालीन वेणुसागर। देखिए सबसे पहले तो हम बात करेंगे सतगावां। सतगावां ये कहाँ पर है बताइए? ये है कोडरमा में। ऐसा भी क्वेश्चन पूछ लेता है कोडरमा में क्या अवशेष मिला है यहाँ से, तो मंदिरों के अवशेष मिले हैं वहां से। क्या मिले हैं? मंदिरों के अवशेष मिले हैं। क्लियर, ओके। उसके बाद पिठोरिया की बात करते हैं तो ये कहाँ पर है? पिठोरिया पहले रांची में, पहले तो ये याद रखिए। और यहाँ से क्या साक्ष्य मिले हैं? साक्ष्य की अगर हम बात कर रहे हैं तो पहाड़ी पर स्थित कुआं मिला है, राइट। पहाड़ी पर स्थित क्या मिला है? एक कुआं मिला हुआ है, ये आपको याद रखना है। और मदोही पहाड़ ये कहाँ पर है? मदोही पहाड़ ये हजारीबाग में है, राइट, ये हजारीबाग में है। और यहाँ से अगर हम बात करते हैं अवशेष की तो यहाँ पर पत्थर को काट कर बनाए गए चार मंदिर का अवशेष मिला हुआ है, चार मंदिर का। और वेणु सागर से आपको याद आ रहा होगा कि ये जैन मूर्ति जो 7वीं शताब्दी की है उससे संबंधित है, तो ये गलत हो गया। गुप्तकालीन सतगावां है, पिठोरिया है, मदोही है, लेकिन डी नहीं है, तो ऑप्शन नंबर डी इस प्रश्न का उत्तर होगा। जितने भी आप डी आंसर करने की कोशिश कर रहे हैं, option number D should be correct answer. लगभग सभी की तरफ से इसका सही आंसर भी आया है। अगला क्वेश्चन है, इसका आंसर आपको पढ़ के करना होगा। गुप्त काल से संबंधित निम्न कथनों में से कौन सा कथन सत्य है? सत्य कथन को बताना। और पहला ऑप्शन आपके सामने है कि रांची के निकट पिथौरिया पहाड़ पर गुप्त काल से संबंधित एक कुआं मिला है। बिल्कुल सही बात है, अभी तुरंत हमने बताया था। उसके बाद सतगावां पहाड़ी से प्राप्त मंदिरों के अवशेष उत्तर गुप्त काल से संबंधित है। देखिए सतगावां क्या हमने बताया कि कोडरमा में स्थित है, राइट। उसके बाद उपरोक्त दोनों कथन सत्य है या असत्य है। तो क्वेश्चन नंबर 18 का आंसर क्या हो जाएगा? दोनों ही कथन सत्य है। तो option number C should be correct answer. और जितने भी आप सी आंसर कर रहे हैं ये इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन आपके सामने क्वेश्चन नंबर 19 बताना है कि शशांक ने अपने साम्राज्य को सुचारू रूप से संचालित करने हेतु निम्न में से किसे राजधानी बना था। क्वेश्चन नंबर 19 का आपको सही आंसर करना है। 19 का करेक्ट आंसर क्या होगा? तो 19 का करेक्ट आंसर बताइएगा जरा, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, यानी कि ए और बी दोनों होगा। जितने भी आप आंसर कर रहे हैं option number C, option number C should be correct answer. Santhal Pargana का बड़ा बाजार और दुलमी, तो सी जितने भी आप आंसर कर रहे हैं सी इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 20, निम्न में से कौन प्राचीन काल का प्रथम शासक था जिसकी राजधानी झारखंड में थी? इसका करेक्ट आंसर आपको बताना है क्वेश्चन नंबर 20 का। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा शशांक। तो शशांक जितने भी आप आंसर कर रहे हैं ऑप्शन नंबर सी इस प्रश्न का बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं और अगला क्वेश्चन आपके सामने है क्वेश्चन नंबर 21। शशांक के शासन के दौरान झारखंड के सिंहभूम के वेणु सागर में किस भगवान का मंदिर निर्मित कराया गया था? बहुत ही महत्वपूर्ण है और इसका सही आंसर करने की कोशिश करेगा। सभी की तरफ से इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर आना चाहिए। शिव मंदिर, बिल्कुल शिव मंदिर जितने भी आप आंसर कर रहे हैं ऑप्शन नंबर सी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। So option number C should be correct answer. अगले क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं और अगला क्वेश्चन आपके सामने है क्वेश्चन नंबर 22। शैव धर्म का अनुयायी वह शासक जिसने झारखंड में विभिन्न शिव मंदिरों का निर्माण कराया था। तो क्वेश्चन नंबर 22 का आंसर कीजिएगा, इसका सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर हो जाएगा शशांक का गेन, राइट। तो ऑप्शन नंबर सी जितने भी आप आंसर कर रहे हैं ऑप्शन नंबर सी इस प्रश्न का बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। और सेशन अच्छा लग रहा है ना तो एक एक लाइक करते जाइएगा और अगर आप शेयर कर पाए तो एक एक शेयर कर दीजिएगा और जितने भी नए लोग हैं वो सब्सक्राइब कर लीजिएगा चैनल को। क्लियर। तो चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं और अगला क्वेश्चन आपके सामने है क्वेश्चन नंबर 13। शशांक के काल का प्रसिद्ध शिव मंदिर वेणुसागर स्थित है, कहाँ पर स्थित है? क्वेश्चन नंबर 23 का आपको आंसर करना है और इसका सही आंसर सभी को करने की कोशिश करेगा। बिल्कुल कोचांग इसका सही आंसर आ रहा है और कोचांग कहाँ पर स्थित है ये भी एक महत्वपूर्ण प्रश्न अपने आप में। तो कोचांग की बात करते हैं तो आप ये नोट कर लीजिएगा, ये सिंहभूम सिंहभूम और, और मयूरभंज, राइट, मयूरभंज के सीमा पर अवस्थित है, राइट, मयूरभंज के सीमा पर अवस्थित है ये कोचांग, तो ये आपको याद रखना है, राइट। तो ऑप्शन नंबर जितने भी डी आंसर कर रहे हैं डी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं। अगला क्वेश्चन है ट्वेंटी फोर नंबर क्वेश्चन, निम्न में से किस शासक ने झारखंड के सभी बौद्ध केंद्रों को नष्ट कर दिया तथा हिंदू धर्म महत्ता स्थापित करने का प्रयास किया? तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर का आपको आंसर करना है। इसका सही आंसर अगेन हो जाएगा शशांक। तो शशांक जितने भी आप आंसर कर रहे हैं ऑप्शन नंबर सी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। ट्वेंटी फाइव का आंसर कीजिएगा जरा। झारखंड के किस क्षेत्र में हर्षवर्धन की मुलाकात हेनसांग से हुई थी? चलिए ये भी एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और इसका आंसर कर दीजिएगा। सही आंसर क्या होगा? बिल्कुल राजमहल, राजमहल इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। अच्छा, राजमहल को ही क्या बोला गया है बताइए? का जंगल, का जंगल, ये भी आप ध्यान रख सकते हैं। क्लियर? ओके, अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं और अगला क्वेश्चन है ट्वेंटी सिक्स नंबर क्वेश्चन कि हर्यक वंश का वह शासक जो झारखंड के क्षेत्र में बौद्ध धर्म का प्रचार करना चाहता था। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स का सही आंसर सभी को कीजिएगा और इसका आंसर हो जाएगा बिंबिसार। तो जितने भी आप आंसर कर रहे हैं ऑप्शन नंबर ए, तो ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। सो ऑप्शन नंबर ए सभी करेक्ट आंसर। अगला क्वेश्चन है ट्वेंटी सेवन नंबर क्वेश्चन और इसका भी आंसर करने की कोशिश करेगा। बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न आपके सामने है। निम्न में से कौन सा कथन असत्य है? असत्य कथन को बताना है। पहला ऑप्शन है कि कन्नौज के राजा यशोवर्मन के विजय के अभियान के दौरान मगध के राजा जीवगुप्त द्वितीय को झारखंड में शरण लेनी पड़ी। हेनसांग ने अपने यात्रा वृत्तांत में राजमहल क्षेत्र की चर्चा की है। गुप्त काल में इस क्षेत्र में आए चीनी यात्री फाहियान ने झारखंड को कुकुट लाड से संबोधित किया है। यह उपरोक्त सभी कथन सत्य हैं। फटाफट से इसका आंसर कीजिएगा और इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। और डी जितने भी आप आंसर कर रहे हैं ऑप्शन नंबर डी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आपके सामने है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट, निम्न में से कौन सा कथन सत्य है? देखिए, नंद वंश के समय झारखंड मगध साम्राज्य का हिस्सा था। नंद वंश की सेना में झारखंड से हाथी की आपूर्ति की जाती थी। या उपरोक्त दोनों कथन सत्य है या असत्य है? क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट का सही आंसर आपको करना है और इसका सही आंसर आप कर सकते हैं। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। जितने भी आप आंसर कर रहे हैं ऑप्शन नंबर सी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। इस तरीके से आज का सेशन हमने कंप्लीट कर लिया है।